Alright, so I'm back with another video. आज की इस वीडियो में भी हम Gohar Green City का विज़िट करेंगे और ये नाइट विज़िट है। स्पेशल इस वीडियो में ये है कि बरसात में ये वीडियो शूट की गई है। आप देख सकते हैं रोड सारे के सारे भीगे हुए हैं, आई I mean mean, गीले हो रहे हैं और व्यू भी बहुत अच्छा आएगा। तो ये वीडियो स्पेसिफिकली गौहर के Apartment, वो भी टू Bed Loung का Apartment, इसे आप वन बेड डीडी भी कह सकते हैं, टू Bed Loung भी कह सकते हैं। अंदर से हम आपको दिखाएंगे तो आपको अंदाज़ा होगा। तो ये हम Apartment के ग्राउंड फ्लोर पर हैं और आप देख सकते हैं एक साइड पे वन Bed Loung के Flat हैं और एक साइड पे टू Bed Loung के Flat हैं। बिल्कुल चमक रहा है फ्लोर्स, वाइट कलर की टाइल्स शाइन मार रही हैं, ऊपर से धुल चुकी हैं क्योंकि बारिशें हुई हैं और बारिशों के मौसम में ये वीडियो शूट की है मैंने ताकि आपको गौहर के कुछ हालात भी दिखा सकें बारिशों में, जो कि बहुत ही बेहतर होते हैं बनस्बत हमारे बड़े बड़े एरियाज़ के। पूरा कराची डूब जाता है, लेकिन खुशनसीबी से कुछ ऐसे इलाके भी हैं कराची में जिन्हें कुछ ख़ास फ़र्क पड़ता नहीं है, बल्कि उसकी खूबसूरती में, उसकी रौनक में और इजाफ़ा हो जाता है और शाइन करते हैं, वो बारिशों में धुल जाते हैं, साफ़ हो जाते हैं। सो ये फ्लोर अब सेकंड आ गया है और ये मेरे सामने दरवाज़ा खुला है टू Bed Loung के एक Apartment का, जो है पार्क फेसिंग सेकंड फ्लोर का छत के साथ Apartment. छत भी आपको बाद में दिखाएंगे। इसका साइज़ है 600 स्क्वायर फीट। ऑलराइट, देखें हम अब सेकंड फ्लोर पर हैं। यहाँ से ऊपर जाएंगे तो सीधा छत है, क्योंकि यहाँ पर छतों पे कोई ख़ास लाइटों का इंतज़ाम नहीं है तो अंधेरे में ही आपको देखनी पड़ेगी, क्या करें, मजबूरी है। और शुक्र मनाएं कि दिखा रहे हैं हम आपको। तो ये जो नीचे फ्लोर दिखाया था चमकता हुआ धुल गया सारा का सारा बारिशों में। और एक इसमें ड्राइंग रूम है, टीवी लाउंज है, बेडरूम है। बेडरूम के अंदर एक अटैच बाथ है और सामने है टेरेस जो कि पार्क फ्रंट है, पार्क को व्यू करता है, पार्क फेसिंग है और ये वेस्ट ओपन भी है। इस वीडियो को हम जो दिखा रहे हैं इसमें तमाम की तमाम Renovation का जो काम हुआ है, Woodwork का काम हुआ है, टाइल वगैरह काम हुआ है, False Ceiling, Paint, bathroom का जो काम हुआ है, सब का सब AL Khalid Associate की जानिब से हुआ है। Lighting वगैरह सब कुछ, everything A to Z complete total. और ये आप देख सकते हैं कि इसका फुल एक्रेलिक में किचन बना हुआ है, कितना प्यारा इसका किचन है, शाइन मारता हुआ।
और इस पर, अ, ब्लैक ग्रेनाइट मार्बल है। ये लाइटें तीन कितनी अच्छी लग रही है ना। हाँ जी, बस हमारे कमालात हैं, क्या करें जी। इतना अच्छा इसमें काम हुआ है, क्वालिटी वर्क इसमें किया गया है, बहुत अच्छा हार्डवेयर का इस्तेमाल किया जाता है। काम में हम कंप्रोमाइज़ करते ही नहीं हैं, इसीलिए हमारा थोड़ा सा, आ, हिसाब किताब अच्छा होता है। और आप देख सकते हैं दरवाज़े के ऊपर वो स्टोर एरिया है और ऊपर False Ceiling और लाइट चमक रही है, अलग ही रौनकें, अलग ही। राइट, अंदर आके आप ये देख सकते हैं रूम सामने ये अलग से एक अलमारी बनाई गई है, साथ में मिरर भी दिया गया है क्योंकि स्पेस सबसे बेस्ट हमें ये लगा है तो हमने यहाँ पर अपने हिसाब से इसको डिज़ाइन किया है और कमाल की लग रही है। ब्राउन। कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको इस वीडियो के अंदर मौजूद जो काम है कैसा लगा। जैसा कि आपको बताया कि इसमें जितना भी काम है AL KHALID ASSOCIATE की जानिब से किया गया है और बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हमने, अम, अल्हम्दुलिल्लाह निपटा के रख दिए हैं। और क्लाइंट को हंड्रेड परसेंट तसल्ली हम करवाते हैं अपने काम से, अपनी डीलिंग से, और नाम ही काफ़ी है। देख सकते हैं आप False Ceiling का कितना सोबर और शानदार इसमें काम हुआ हुआ है। वाइट और ऐश वाइट Paint किया गया है। ग्रिलिंग का तमाम काम इसमें हमने किया है, सारा का सारा यार। दरवाज़े के लॉक चेंज करना, Paint करना, ग्रिलिंग, Woodwork, बाथरूम की vanities, WPC panels, each and everything. ये टीवी लाउंज के अंदर एक कॉमन बाथरूम भी इसे आप कह सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया कि वन बेड डीडी भी कहा जा सकता है, टू Bed Loung भी इस Flat को कहा जा सकता है। 600 स्क्वायर फुट का इसका एरिया है। सेकंड फ्लोर पर छत के साथ जितने भी Apartment हैं सारे के सारे छत के साथ हैं। फर्स्ट फ्लोर वाले विदाउट रूफ हैं। इस वक्त इसकी Market जो चल रही है टू Bed Loung की, वो चल रही है, अम, तकरीबन तकरीबन ये मैं आपसे बात कर रहा हूँ नवंबर 2022 की। इसकी Market चल रही है 56 से लेकर तकरीबन 62 लाख रुपीस पाकिस्तानी, वो भी। तो आप देखें कितना अच्छा इसमें सैनिटरी वर्क है। दीवारों पे जो काम हुआ हुआ है, ऊपर छत के ऊपर इसमें, अ, यूनिक स्टाइल में लाइट दी गई है, False Ceiling भी है छत पे। यही तो हमारा डिफरेंट, अ, एक साइन है कि हम यूनिक काम करते हैं, बहुत अलग सोचते हैं दूसरों से, डिफरेंट आइडियाज़ के साथ।
हम एक्सपेरिमेंट करते और अपने काम को अच्छे से अच्छा बनाने की कोशिश करते। तो ये है इसका एक बेडरूम और टेरेस भी आपको दिखाएंगे, इसका बाथरूम भी दिखाएंगे। किसी चीज़ की कमी नहीं छोड़ेंगे हम इस वीडियो में, हाँ, क्योंकि स्पेशली ये टू Bed Loung का ही विज़िट है और मौसम इतना अच्छा है, बारिशें हो रही हैं, अंधेरा है, कमाल का मौसम है, कमाल की हवा है, तो कमाल का Flat भी है। एक में कमोड था, इसमें डब्ल्यू सी है, आप देख सकते हैं दीवारों पे, और ऊपर False Ceiling है और लाइट्स जिस तरह से हमने लगाई हैं, बहुत ही महारत के साथ काम हुआ हुआ है। Gohar Green City एक बाउंड्री वॉल गेटेड सोसाइटी है जो कि तकरीबन सत्तर से पचहत्तर एकड़ पर फुल ही आबाद सोसाइटी है। यहाँ कोई लोड शेडिंग नहीं है, यहाँ पर कोई चोरी चकारी नहीं है, हर कोई आपकी सोसाइटी में एवं मुँह उठा के नहीं घुस सकता। और माहौल बहुत अच्छा है, ग्रीनरी है, पीस है, पुरअमन सोसाइटी है, पुरअमन लोग हैं, फुल ही आबाद है। ये राउंड अबाउट है Gohar Green City का, एकदम सेंटर में, जहाँ पार्क्स व्यू है एक इस राउंड अबाउट में, बहुत ही खूबसूरत मंज़र आता है यहाँ पर, आपको दिखाएंगे। और यहीं से बड़ी अच्छी हवा आती है क्योंकि वेस्ट ओपन भी है, सामने मेन रोड है, नीचे Commercial Market है, शॉप्स हैं जहाँ पर आप अपनी ज़िंदगी की रोज़ मंज़र <laughs> टंग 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 इशू आ गया, स्लिप हो गई। रोज़मर्रा की ज़रूरियात के मुताबिक आप यहाँ से आप सौदा सल्फ की ख़रीदारी कर सकते हैं। देखें आप पार्क का व्यू कितना ज़बरदस्त आ रहा है, पार्क फेसिंग Apartment. और यही मेन रोड से लेफ़्ट साइड पे हमारा ऑफिस भी है, अभी हम आपको दिखाएंगे, ज़रा जूम मार कर दिखाएंगे ताकि आपको परेशानी भी ना हो, मुश्किल भी ना हो देखने में। हमारा ऑफिस मेन रोड से लेफ़्ट साइड पे इस Building के नीचे AL Khalid Associate का बोर्ड है। अभी हमने ऑफ़ किया हुआ है, लाइट ऑफ़ की हुई है, वरना ये चल रही होती है जैसे दूसरे चल रहे हैं, चमक रहा होता है हमारा बोर्ड भी, राइट। तो ये मेन रोड से लेफ़्ट साइड पर हमारा ऑफिस है, यहाँ पर हमारी स्टेट है, Real Estate. आप यहाँ आ सकते हैं, तशरीफ़ ला सकते हैं। Renovation के हवाले से, Interior के हवाले से, Sale Purchase के हवाले से, Construction के हवाले से आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। स्क्रीन पे नंबर मौजूद है, आपके बिल्कुल सामने नंबर डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है, तमाम की तमाम तफसीलात मौजूद है। तो घबराने का नहीं, कॉल करने का या मैसेज करने का और पूछ लेने का क्या, बहुत हो गया मजाक। चलें, आप देख रहे हैं सड़कों पर कैसे पानी आ, बिखरा हुआ है <laughs> और कितना अच्छा लग रहा है। कोई यहाँ पर नदी नाले नहीं जमा होते, माहौल बहुत अच्छा यहाँ रहता है, साफ़ सुथरा माहौल रहता है। बारिशों में ये वीडियो बनाई गई ताकि आपको पता चले कि ये Gohar Green City जो मलीर में है ये नहीं डूबता जी, नहीं डूबता।
तो बेडरूम से अब हम वापस आ जाते हैं टीवी लाउंज में। एक नज़र आप मारें किचन पे, कितना खूबसूरत लग रहा है, हाय नज़र ना लगे इस किचन को, राइट। और अब हम चलते हैं ऊपर से छत का जायज़ा लेते हैं और वहाँ से आपको व्यू चेक कराते हैं। इसके ऊपर हमने मार्बल भी लगाया हुआ है, इसको हंड्रेड परसेंट सिक्योर मज़ीद हमने कर दिया है। छत के ऊपर मार्बल लगाना बहुत ज़रूरी है ताकि नमी या सीपेज के ज़ीरो परसेंट चांस हो जाए और लाइफ टाइम पक्का काम हो जाए आपके Apartment का। तो बहुत ज़रूरी था इसकी रूफ़ पर मार्बल लगाना। इसके ऊपर हमने पानी का टैंक भी इंस्टॉल करके दिया है एक अच्छी कैपेसिटी के साथ। अच्छा स्टोरेज है इसमें, क्योंकि ये फ्लैट्स हैं, अपार्टमेंट्स हैं छोटे छोटे, तो पानी का स्टोरेज बहुत ज़रूरी है। I am sure कि आपको इतने अच्छे से नज़र नहीं आ रहा होगा, तो बस गुजारा करना पड़ेगा। आ, चमक रहा है ये मार्बल सारा फ्लोर रात में, इससे ज़्यादा और आपको मैं क्या दिखा सकता हूँ। कोशिश है हमारी कि कुछ ना कुछ आपको समझ में आ जाए। ये पानी का टैंक रखा हुआ है और ये फिटिंग विटिंग इसकी आप अपनी अंधेरी स्क्रीन पे देख ही सकते हैं। सारा ही मार्बल कर दिया पूरी छत पे, बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपको बता रहा था सोसाइटी के बारे में कि ये एक बाउंड्री वॉल सोसाइटी है, हंड्रेड परसेंट आबाद, बिजली पानी गैस के यहाँ कोई इशू है ही नहीं। सिक्योरिटी भी बहुत अच्छी है यहाँ पर, ग्रीनरी है, अंदर मौजूद है स्कूल, हॉस्पिटल, Commercial Market और एयरपोर्ट से तकरीबन छः से सात किलोमीटर की ये ड्राइव पर है। शाहरा फैसल से दस मिनट की ड्राइव पर है, मुश्किल से दस मिनट की ड्राइव पर है शाहरा फैसल से। आप Gohar Green City को गूगल मैप पर सर्च कर सकते हैं, लोकेशन आपकी स्क्रीन पर आ जाएगी। ये छत से आप व्यू देखें इस राउंड अबाउट का कितना अच्छा आ रहा है। सामने सिक्सटी फीट रोड का मेन बुलेवर्ड रोड है इन सोसाइटी में, और यही एक इसमें Market है जहाँ पर आम, हर चीज़ अवेलेबल है, मिल जाती है और माहौल बहुत अच्छा है। बारिशों में वीडियो बनाने का मकसद ये है कि लोगों को अक्सर सवालात थे कि बारिशों में आम, क्या इसका हाल होता है, जैसे पूरी कराची का होता है, क्या इसका भी वैसे हाल होता है? नहीं, इसका वैसे हाल नहीं होता, बहुत बेहतर हाल होता है इसका। बहुत नॉर्मल सी इसकी सिचुएशन और कंडीशन होती है सोसाइटी की। मज़ा आता है यहाँ बारिशों में यार, सच्ची बात है। और झूठी तारीफ़ तो हम करते ही नहीं हैं, आदत नहीं है झूठ बोलने की।
जो बात है वही बात है बस। यहाँ आपके बच्चे और ख़वातीन रात को वॉक करें, जॉगिंग करें बिना किसी टेंशन के। अब हम एकदम छलांग लगा के नीचे आ गए रोड पर, मेन रोड पर हम आ चुके हैं और अब आपको हम यहाँ से फ्रंट दिखाते हैं फ्लैट्स का, सारा टेरेस व्यू आ रहा है और कुछ Market भी आप देख सकते हैं यहाँ पर। रात के इस पहर भी यहाँ अच्छी रौनक है, Market खुली रहती है, कोई पाबंदी नहीं है। सुबह आठ बजे खोलें, रात को चार बजे बंद करें, अपने हिसाब से अपनी Market को आप रन करें। कोई और सवाल अगर आप पूछना चाहें या मैं अगर बताना भूल गया तो आप हमसे राब्ता करके ज़रूर पूछें। इस सोसाइटी के हवाले से ये एक SBCA से मंजूर शुदा सोसाइटी है और KDA से लीज शुदा सोसाइटी है और बहुत तेज़ी से इसकी Market ऊपर बढ़ रही है वक्त के साथ साथ। यहाँ पर मौजूद हैं घर 80 गज़ के सिंगल स्टोरी, 120 के सिंगल स्टोरी और वन यूनिट और 240 गज़ के सिंगल स्टोरी। इसके अलावा यहाँ पर एक, दो और तीन कमरों के अपार्टमेंट्स हैं, शॉप्स हैं यहाँ पर, Plots यहाँ पर कोई नहीं है बिल्कुल, तमाम की तमाम चीज़ें यहाँ पर कैश पर अवेलेबल हैं, इंस्टॉलमेंट वाला कोई सीन नहीं है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि सत्तर से पिचहत्तर एकड़ पर फुली आबाद सोसाइटी है जनाब। लोकेशन भी बहुत अच्छी है, मलिर की पुरफ़िज़ा मकाम पर यह सोसाइटी है और गौहर ग्रुप ऑफ कंपनीज एक अच्छा नाम है। तो हम ऐसे ही वीडियोस आपके लिए बनाते रहते हैं, मेहनत करते हैं कि आप हमें याद रखें दुआओं में भी और अपनी मोहब्बत में भी। और हम अपने सारिफ़ीन की, देखने वालों की बहुत इज़्ज़त करते हैं और हम इंतज़ार करते हैं कि वो हमें कब अपनी राय से आगाह करें और हम अपने काम को मज़ीद बेहतर से बेहतर कर सकें। तो ये थी Gohar Green City, एक सोसाइटी शानदार। यहाँ पर तमाम के तमाम घर, फ्लैट्स आप के सामने हैं और ये मेन बुलेवर्ड रोड है, सामने मेन गेट है। मिलते हैं नेक्स्ट किसी अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। सो टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।